नमस्कार प्यारे बच्चों। तो आज हम लोग आज हम लोग 1.1 को ओवर कर देंगे बच्चों सेट्स में, ठीक है, और नया 1.2 शुरू करेंगे जिसमें मैं कुछ अच्छे टॉपिक्स लूंगा। भले ही उनमें से कभी-कभी क्वेश्चन, कभी-कभी क्या बहुत ही रेयर क्वेश्चन आते हैं, लेकिन बच्चों उसको पढ़ना बहुत जरूरी है। रीजन क्योंकि उसको पढ़ने से आपको इसके आगे के टॉपिक्स में हेल्प होएगी कि आखिरकार ये किस हेल्प में आते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए तो एक एक करके शुरू करते हैं। और सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन नंबर 5 मैंने जो आपको होमवर्क के लिए दिया था पहले मैं वो कराता हूं, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, चलिए तो अब बिल्कुल जोश के साथ लग जाइए और पढ़ाई में ध्यान दीजिए। हाँ जी, तो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का फर्स्ट पार्ट क्या लिखा हुआ है भाई, सेट बिल्डर फॉर्म में है, रोस्टर में चेंज करना है। ए, हाँ जी, क्या लिखा हुआ है, x is an odd number, odd natural number, तो क्या है 1 3 5 एंड सो ऑन। क्यों? क्योंकि दुनिया के सारे ऑड नंबर आप नहीं लिख सकते। ठीक है, बी, बी सेट में कह रहा है कि x is an integer, देखो कितना तगड़ा बंदा है, x is an integer और दिया हुआ है माइनस टू, वन बाय टू से बड़ा और नाइन बाय टू से छोटा। मेरी बात को ध्यान से सुनना भाई। देखो भाई, वन बाय टू और नाइन बाय टू तो एक रैशनल नंबर है, लेकिन उसने आपसे आंसर में क्या मांगा है, इंटीजर। उसने हमसे आंसर में क्या मांगा है, इंटीजर। तो बस ठीक है जी, हम इंटीजर लिख देंगे, क्या दिक्कत है भाई। माइनस वन बाय टू के बाद जो नेक्स्ट इंटीजर आता है वो कौन आता है, 0 1 2 3 4। अब नाइन बाय टू कितना होता है भाई, नाइन बाय टू होता है फोर पॉइंट फाइव, तो फोर पॉइंट फाइव से पहले का इंटीजर कौन है, 4, तो 5 तो हम ले ही नहीं सकते। तो क्वेश्चन ये आंसर ये आ गया। जिसका सही हो बताना, जिसका गलत हो देख लेना। अब कह रहा है फिर से देखो, फिर से कह रहा है सी में क्या कह रहा है, x is an integer, x is an integer, लेकिन एक्स स्क्वायर जो होगा वो 4 से छोटा या 4 के बराबर होगा। तो हाँ भाई, अभी वो बताओ, अगर मैं यहाँ पे माइनस टू रख देता हूं तो वो माइनस टू का स्क्वायर क्या होगा, 4, तो देखो 4 के इक्वल आया। अगर मैं यहाँ पे माइनस वन रख देता हूं तो माइनस वन का स्क्वायर क्या होगा, 1, जो कि 4 से छोटा होता है। 0 रख दूंगा, 0 का स्क्वायर भी 4 से छोटा। 1 रख दूंगा तो 1 का स्क्वायर भी 4 से छोटा। 2 रख दूंगा तो 2 का स्क्वायर 4 के बराबर। तो मतलब छोटा भी हो सकता है और बराबर भी हो सकता है। लेकिन बच्चों, लेकिन बच्चों अगर मैं यहाँ पे माइनस तीन रख देता तो क्या होता, 9 आ जाता। क्या वो इस बात को सेटिस्फाई करता? नहीं। अगर मैं 3 रख देता तब भी 9 आता, माइनस फोर रखता तो 16 आ जाता, 4 रख देता तो, तो भी 16 आता। तो इसलिए सिर्फ इंटीजर ये ऐसे हैं जिनको यहां पे रखने पे 4 से छोटा या 4 के बराबर आएगा। चलिए डी, डी ऑप्शन में लॉयल दिया हुआ है, अरे तो हो गया L O Y A L, दोबारा रिपीट तो करेंगे नहीं। फिफ्थ ई कह रहा वो मंथ लिखो जिसमें 31 डेज नहीं होते, तो बस हो गया ना भाई, फैब और क्या अप्रैल और क्या है मई जून, ठीक है, और अगस्त सितंबर अक्टूबर नहीं, हाँ सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, बस ये है वो मंथ, ठीक है। छठा, हाँ भाई अगला कह रहा है X is an consonant in the English alphabet which precedes K. K से पहले के कॉन्सोनेंट लिखो, तो ए तो होता नहीं, बी, सी, डी, ई होता नहीं, एफ, जी, एच, आई होता नहीं, जे, के से पहले पहले के लिखने, तो ये हो गए, ठीक है। तो बस बच्चों इस तरीके से हमें ये सेट्स बनाने थे, ठीक है। तो हमने पाँचों क्वेश्चन के मैंने छह के छह आंसर लिख दिए हैं, ठीक है। अगर किसी का गलत हो तो सही कर लेना, ठीक है। चलो अब इसके बाद एक नया टॉपिक सीखते हैं, ये नोट कर लो, इसके बाद नया टॉपिक, ठीक है। चलो अब देखेंगे जरा ध्यान से। हम्म, देखो बच्चों आज का टॉपिक है बिलोंग्स टू और doesn't belong to. Belong to का सिंबल होता है ये, ऐसे देख लो, ऐसे बना के ऐसे, ऐसे बना के ऐसे, ऐसे बना के ऐसे, ठीक है। और डजंट बिलोंग टू का सिंबल क्या होगा, बस बिलोंग्स टू को अगर ऐसे काट देंगे तो क्या बन जाएगा, डजंट बिलोंग टू। मतलब ऐसे बना के काट दो, ऐसे बना के काट दो, ऐसे बना के काट दो, ये क्या हो गया, डजंट बिलोंग टू, ठीक है। तो बच्चों बिलोंग्स टू का सिंबल होता है ये और डजंट बिलोंग टू का सिंबल होता है ये, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं। अब आखिरकार ये बिलोंग्स टू है क्या? अच्छा अब मुझे एक बात बताओ, एक मुझे सिंपल सी बात बताना भाई, अगर मान लो अब जैसे हम यहाँ दिल्ली शहर में रहते हैं, लेकिन भाई हर किसी का अपना अलग अलग है, कोई कहता है हम यूपी से, कोई कहता है हम बिहार से, कोई कहता है हम राजस्थान से, कोई कहता है हम कहीं से, ठीक है। मतलब क्या कि उनका भाई जो ओरिजिनल ओरिजिनेट है, मतलब क्या है, जहाँ से उनके पापा दादा वगैरह बिलोंग करते हैं वो कहीं और का, लेकिन हम यहाँ पर आके बस गए और हमने भाई अपना क्या किया भाई आगे भाई फ्यूचर और भी बढ़ाना शुरू किया कि हाँ भाई हम शहर में रहेंगे, अच्छा पढ़ेंगे, अच्छा भाई अपने माइंड का विकास करेंगे, डेवलप करेंगे, ठीक है। तो लेकिन, लेकिन अपने अंदर से एक फील रहता है कि हाँ भाई हम वहाँ से हैं, ठीक है। ऐसे कहा जाता है ना कि हाँ भाई जैसे आपके मम्मी पापा या आपके फ्रेंड्स वगैरह में कोई भी बोलता होगा हाँ भाई हम वहाँ के, यार वहाँ जाने में बड़ा मजा आता है, राजस्थान में अगर हम जाते हैं तो बड़ा अच्छा फील होता है, बिहार में अगर हम जाते हैं तो बहुत अच्छा फील होता है, यूपी में हम जाते हैं तो बहुत अच्छा फील होता है। तो ऐसे अंदर से एक बात आती है। जैसे जो, जो पंजाबी लोग होते हैं, ठीक है, वो पंजाब के बारे में बताते हैं, क्यों? क्योंकि उन्होंने वहां के भाई नेचर को देखा है, वहां के नेचर को फील किया है। लेकिन भाई ठीक है, अब जैसे दिल्ली है, अब दिल्ली में और गांव में क्या होता है भाई, नेचर का बहुत बड़ा फर्क दिखाई देता है। तो वही सारी चीजें हम अपने आप को बताते हैं कि हम उस जगह से बिलोंग कर रहे हैं। तो देखो ध्यान से देखना क्या समझाना चाह रहा हूं। तो जैसे आपसे पूछा गया भाई आप कहां से बिलोंग करते हैं, ठीक है, अगर रहने की बात पूछी जाएगी तो आप बता दोगे दिल्ली, लेकिन अगर आपसे पूछा गया कि बिलोंग कहां से करते हैं तो आप जो भी जिस स्टेट से भी आपके मतलब पूर्वज रहे हैं तो आप उस जगह का नाम बता देंगे। यही करते हैं। तो बस यहां पे भी यही बताना है, यहां पे भी यही बताना है। लेकिन बच्चों आपको मैं एक बात बता दूं, बिलोंग्स टू और डजंट बिलोंग टू का जो हिसाब किताब है वो सिर्फ और सिर्फ एलिमेंट पे अप्लाई करता है। किस पे अप्लाई करता है? एलिमेंट पे। यानी आप याद रखना, बिलोंग्स टू हमेशा कौन होते हैं? एलिमेंट्स होते हैं, ये होते हैं। कौन नहीं होते हैं? सेट कभी भी बिलोंग नहीं होते हैं। ध्यान रखना मैं क्या बोलना चाह रहा हूं, क्या कहना चाह रहा हूं। एलिमेंट हमेशा बिलोंग करते हैं, जबकि सेट कभी भी बिलोंग नहीं करता। तो अब आप पूछोगे कि अगर सेट बिलोंग नहीं करता तो क्या करता है, तो उसके लिए 1.3 का इंतजार करना पड़ेगा। ठीक है, अब चलो मैं एक क्वेश्चन दिखाता हूं। ठीक है, एक क्वेश्चन दिखाता हूं। मान लीजिए मेरे पास एक ए सेट है 1 2 3 4 5। ठीक है, इसका मतलब ए सेट के अंदर 1 2 3 4 5 है। तो अगर मैं आपके सामने ये लिखता हूं, हम्म, ये लिखता हूं मैं आपके सामने, हाँ जी, अगर मैं पूछूं क्या दो ए के अंदर आपको दिखाई दे रहा है, तो हाँ जी बिल्कुल दिखाई दे रहा है। लेकिन ये दो की पहचान क्या है कि ये दो एक एलिमेंट है। कैसे भाई? क्योंकि बच्चों देखो, दो जब तक इस ब्रैकेट के अंदर है तब तक तो वो सेट है, लेकिन जब ये दो अकेला लिखा हुआ है तो ये किसकी तरह काम कर रहा है? एलिमेंट की तरह। तो क्या मैं कह सकता हूं कि दो जो है वो ए से बिलोंग करता है? तो हाँ जी भाई, बिलोंग्स टू हमेशा कौन करते हैं? एलिमेंट्स करते हैं। तो इसका मतलब दो मेरे को इसके अंदर दिखाई दे रहा है, हाँ जी दिखाई दे रहा है। क्या ये अकेला है? हाँ जी अकेला, तो इसका मतलब ये क्या है? बिलोंग। हाँ जी तीन इसके अंदर दिखाई दे रहा है, हाँ जी दिखाई दे रहा है। अकेला, हाँ जी हाँ बिलोंग। भाई पांच इसके अंदर दिखाई दे रहा है, हाँ जी। अकेला है, हाँ जी बिलोंग। जीरो दिखाई दे रहा है, नहीं जीरो दिखाई नहीं दे रहा, तो इसका मतलब ये डजंट बिलोंग। सात दिखाई दे रहा है, नहीं दिखाई दे रहा, तो बस बात ही खत्म हो गई, तो डजंट बिलोंग। टू, भाई टू दिखाई तो दे रहा है, लेकिन भाई यहां तो ये क्या बना हुआ है? सेट बना हुआ है। क्यों? क्योंकि मैं पहली क्लास में बता चुका हूं कि भाई अगर किसी के भी बाहर आपने करली ब्रैकेट लगा दिया तो वो सेट बन जाता है। किसी के भी बाहर अगर आपने करली ब्रैकेट लगा दिया तो क्या बन जाता है? सेट। और सेट तो कभी भी बिलोंग्स टू होते ही नहीं। होते क्या है हम आगे पढ़ेंगे 1.3 में, इसी के जस्ट बाद। ठीक है, अच्छा और क्या बच्चों, अब टू और थ्री, भाई देखो टू और थ्री इसमें है तो जरूर, लेकिन ये टू और थ्री किस रूप में आए हुए हैं? भाई सेट के रूप में आए हुए हैं, और सेट कभी भी बिलोंग्स नहीं होता है। क्या मेरी सब बात आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गई है? क्यों क्लियर हो गया है कि भाई हमेशा बिलोंग्स टू कौन होते हैं? एलिमेंट। कौन नहीं होते हैं? सेट। और कौन नहीं होते हैं? जो एलिमेंट इसके अंदर प्रेजेंट नहीं है वो भी डजंट बिलोंग टू होता है। कोई दिक्कत किसी बच्चे को? तो आप लोग क्वेश्चन नंबर सेकंड बड़े प्यार से कर सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड बड़े प्यार से कर सकते हैं। ठीक है, चलिए देखिए जरा, अब हम क्या पढ़ेंगे? टाइप्स ऑफ sets, ठीक है। बहुत अच्छा चैप्टर है यार ये, बहुत इंटरेस्टिंग है। हाँ शुरुआत में थोड़ा बोरिंग है मैं मानता हूँ, ठीक है, लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग है। जब ये आपको मैं 1.4 तक करा दूंगा ना, उसके बाद देखना 5 से भाई झंडे गाड़ दोगे एक नंबर। चलो शुरू करते हैं बच्चों, ठीक है। हाँ जी, सबसे पहला आता है एम्प्टी सेट। एम्प्टी सेट जिसे हम लोग नल सेट भी बोलते हैं, जिसे हम लोग वॉइड सेट भी बोलते हैं। मैंने इसका देखो तीन नाम बता दिया आप लोगों को, ठीक है। Null set, void set, empty set, कोई सा भी नाम हो, ठीक है, आप इसको यहां पर भाई बोल सकते हैं कि आखिरकार, ठीक है, आखिरकार क्या इनका मतलब क्या है। अब ये कहना क्या चाहते हैं, एम्प्टी सेट का मतलब क्या है, नल सेट का मतलब क्या है, वॉइड सेट का मतलब क्या है, ये सब क्या कहना चाहते हैं ये बताएंगे। तो देखो भाई सुनो, जैसा कि आपको पता है एम्प्टी का मतलब होता है खाली। एम्प्टी का मतलब क्या होता है? खाली। तो नल का मतलब भी यही, खाली, वॉइड सेट खाली। अच्छा, अब सेट का मतलब क्या होता है? मैंने आपको बताया था भाई, सेट का मतलब ये होता है, ठीक है, कि आप लोगों ने कोई कलेक्शन करना शुरू किया। मैंने ये बताया था ना, सेट का मतलब आप वेल डिफाइंड कलेक्शन, आपने कोई कलेक्शन करना शुरू किया तो वो आपका क्या हो गया भाई, सेट की शुरुआत। तो एम्प्टी सेट कौन है भाई, एम्प्टी सेट कौन है? तो भाई ध्यान करो, मान लो आपके दिमाग में ये बात आ गई कि यार मैं ना सिक्के इकट्ठे करने का शौक पालूंगा, मैं ना पुराने से पुराने सिक्के, अलग-अलग कंट्री के सिक्के, है ना, बहुत सारे कॉइन्स इकट्ठे करूंगा मैं। लेकिन जब आपके मन में, जब आपके मन में ये थॉट आया तो क्या इस बात की कोई भी संभावना है, क्या कोई भी प्रोबेबिलिटी है कि आपके पास उस टाइम पे कोई सिक्का होगा? क्या पता आप भाई कहीं बैठे हुए हो, ठीक है, और भाई आपके दिमाग में आ गया कि यार मेरे को ना कुछ अच्छा कलेक्ट करना चाहिए जिसकी कोई अच्छी वैल्यू मिल जाए मुझे, कि हाँ भाई लोग कहे कि हाँ भाई इनके पास देखो कितने सारे सिक्के और अलग-अलग कंट्री के इतने पुराने पुराने और नए वाले सारे सिक्के इनके पास। तो वो क्या है बच्चों भाई, तो वही जब हम लोग पहली सिचुएशन अपने माइंड में सेट की लेकर आते हैं तो वो होता है हमारा एम्प्टी सेट। और फिर जब धीरे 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 कलेक्ट करना शुरू करते हैं तो वो हमारे लिए क्या बन जाता है भाई, वो सेट बनना शुरू हो जाता है। तो यही है वो एम्प्टी सेट, ठीक है, जिसे हम लोग बच्चों इस सिंबल से डिनोट करते हैं। इस सिंबल को कहा जाता है फाई। क्या कहा जाता है? फाई कहा जाता है। तो फाई के फाई लिखते ही क्लियर हो जाता है कि वो एक एम्प्टी सेट है, नल सेट है या वॉइड सेट है, ठीक है बच्चों। अच्छा एक बात और बता दूं, फाई जो है वो अपने आप में ही एक सेट है, यानी phi is a self set, phi is a Self set. Self set का मतलब क्या है बच्चों कि हमें फाई के पार, भाई फाई के बाहर करली ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि फाई अपने आप में ही एक सेट है, इसलिए फाई के बाहर करली ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं होती। अगर किसी को नल सेट, एम्प्टी सेट या वॉइड सेट, सेट रिप्रेजेंट करना है तो बस फाई लगा दो, वही सेट का सिंबल हो जाएगा पूरा, आपको करली ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है। क्या कोई दिक्कत किसी बच्चे को? ठीक है, मुझे नहीं लगता आपको दिक्कत होगी। ठीक है, तो फटाफट कुछ क्वेश्चन करते हैं नल सेट के। ठीक है, जैसे कौन सा करें, 1.2 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। ठीक है, देखो क्या बोल रहे हैं। हाँ भाई, अब नल सेट वही होता है जिसकी, हाँ अब मैं ये भी बता दूं नल सेट होता कौन है। नल सेट वो होता है जिसकी पॉसिबिलिटी ना हो, जिसकी पॉसिबिलिटी ना हो, जबरदस्ती आप चिपका रहे हो तो वो नहीं चलेगा। जैसे देखो एक, एक बताता हूं, odd natural number divide by two, क्या कोई ऐसा ऑड नंबर है इस दुनिया में जो टू से डिवाइड हो जाएगा? अरे नहीं होगा, होगा भी तो क्या होगा, पॉइंट्स में डिजिट आएंगी तो वो मैटर नहीं करता हमें, हम, सॉरी वो मैटर करता है। ठीक है, हमें तो भाई क्या करना, डिवाइड करके दिखाना है। मैं थ्री ले लूं, टू से डिवाइड करो, कर दोगे पर, परफेक्ट डिवाइड, परफेक्ट डिवाइड होएगा ही नहीं है। तो मतलब इसने बोल दिया, इसने जबरदस्ती चिपकाया है। क्या चिपकाया है कि भाई आ, क्या चिपकाया है कि ऐसा ऑड नंबर बताओ जो टू से पूरी तरीके से डिवाइड हो जाए, तो वो तो हो ही नहीं सकता, तो इसका मतलब ये एक नल सेट है। ठीक है, यानी जो आपके कंडीशन को सेटिस्फाई ना करे वो आपके लिए क्या है, एक नल सेट है। अब जैसे set of even prime number, क्या ऐसा कोई प्राइम नंबर है जो इवन है? तो हाँ जी है, टू, तो इसका मतलब ये नल सेट नहीं है, इसने आपकी सेटिस्फाई यानी इसने आपकी कंडीशन को पूरा कर दिया। अच्छा अगला, एक्स एक ऐसा नेचुरल नंबर लो जो पांच से तो छोटा हो लेकिन सात से बड़ा हो। ऐसा कभी हो सकता है क्या यार? मान लो पांच से छोटा मैंने चार ले लिया, चलो इस कंडीशन को तो परफेक्ट कर लिया इसने, लेकिन क्या ये कभी हो सकता है कि चार सात से बड़ा हो? नहीं, तो यानी ऐसा कोई नंबर नहीं है, तो इसका मतलब ये कौन है, ये एक नल सेट है। अगला, क्या कभी दो पैरेलल लाइन की एक कॉमन पॉइंट हो सकती है? अरे कभी नहीं हो सकती। अगर मान लो मैं यहां से करता हूं एक पॉइंट, तो भाई ये लाइन, एक लाइन यहां से गुजर गई, एक लाइन यहां से गुजर गई, तो ये तो क्या होगा, ये दोनों लाइन तो पैरेलल है और कभी भी इनका एक कॉमन पॉइंट नहीं हो सकता। ठीक है, अब ये मत कहना बीच में लगा दो हो गया कॉमन पॉइंट, ऐसे नहीं होता। पॉइंट का मतलब होता है जहां से लाइन गुजरती है, पॉइंट का मतलब क्या होता है, जहां से लाइन गुजरती है। तो बच्चों जब लाइन यहां से गुजरेगी या इस पे एक पॉइंट ले लेता हूं, तो क्या कभी इससे दूसरी लाइन जा सकती है? नहीं, क्योंकि एक लाइन से, एक पॉइंट से बहुत सारी लाइन जा सकती है, लेकिन एक पॉइंट से दो पैरेलल लाइन कभी भी नहीं जा सकती। तो इसलिए ये भी कौन है आपका, ये भी आपका नल सेट है। ठीक है बच्चों, तो नल सेट वो होते हैं जो आपके कंडीशन को सेटिस्फाई ना कर पाए। जैसे मैं एक और एग्जांपल ले लेता हूं, जैसे मैं ये कहूं कि भाई नाइन्थ क्लास में ट्वेल्थ के बच्चे, नाइन्थ क्लास में ट्वेल्थ के बच्चे, पॉसिबल है? नहीं, बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। क्यों? नाइन्थ क्लास के अंदर ट्वेल्थ के बच्चे करेंगे क्या? अब ये मत बोलना बंक मार के वहीं बैठते हैं, ठीक है, तो वो एक अलग बात है। ठीक है, तो भाई नाइन्थ क्लास के बच्चे, ठीक है जी, नाइन्थ क्लास के बच्चे ट्वेल्थ में जाके नहीं बैठ सकते। क्यों? क्योंकि उनके भाई नाइन्थ क्लास के बच्चे ट्वेल्थ के अंदर मिलेंगे ही नहीं। रीजन, क्योंकि भाई नाइन्थ क्लास के बच्चे ट्वेल्थ में मिलेंगे ही नहीं, रीजन क्योंकि वो हमारे कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करते, कभी ऐसा हो ही नहीं सकता। ठीक है भाई, मैं कह दूँ प्राइमरी स्कूल के अंदर, प्राइमरी स्कूल के अंदर भाई सेकेंडरी के बच्चे, ठीक है, सेकेंडरी के बच्चे या सीनियर सेकेंडरी के बच्चे, तो कभी हो सकता है नहीं, क्योंकि प्राइमरी स्कूल वो होते हैं जो फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ वाले, और सीनियर सेकेंडरी इलेवन ट्वेल्थ, तो वो कभी बच्चे कभी प्राइमरी में जाके बैठेंगे, कभी नहीं बैठेंगे। तो इस तरीके से बच्चों जो हमारी कंडीशन को सेटिस्फेक्शन नहीं कर, सेटिस्फाई नहीं करता है वो सारे क्या होंगे, नल सेट होंगे। ठीक है, चलिए ये सारी बातें बता दी मैंने, और इनको डिनोट किससे करते हैं, फाई से। चलिए अब क्या है, अब आता है फाइनाइट और इनफाइनाइट सेट। अब आता है फाइनाइट और infinite set, finite and infinite set. ठीक है भाई, फाइनाइट एंड इनफाइनाइट सेट। अच्छा, फाइनाइट सेट कौन से होते हैं? अरे नाम से ही क्लियर है, फाइनाइट मतलब जो काउंटेबल हो। ठीक है, इनफाइनाइट कौन से होते हैं? जो अनकाउंटेबल हो। सही बात है, ठीक है भाई। तो फाइनाइट सेट वो हैं जिनको हम गिन सकते हैं, अनकाउंटेबल मतलब इनफाइनाइट सेट कौन है? जो अनकाउंटेबल है। जैसे अगर मैं कहूँ आसमान में सारे तारे, तो कौन सा सेट है? इनफाइनाइट। क्यों? अनकाउंटेबल है। ठीक है, फाइनाइट क्या है? आपकी बुक में, आपकी मैथ की बुक में सारे पेजेस, तो आप गिन सकते हो भाई सारे पेजेस। कैसे गिन सकते हो? आप देखते हो कि पेज के किनारे पे लिखा भी होता है, तो इसका मतलब फाइनाइट सेट। अच्छा, आपकी बुक के सारे क्वेश्चन आप गिन सकते हो, फाइनाइट सेट। लेकिन भाई क्या इस दुनिया में जितनी भी किताबें हैं, इस दुनिया में जितनी भी किताबें जो पहले बनी थी या अब भी है, उनको गिनना तो पॉसिबल नहीं है, इनफाइनाइट। ठीक है, इस दुनिया के सारे जानवर भाई जितने भी हैं सारे जानवर गिनना इनफाइनाइट, पॉसिबल ही नहीं है। पता चले भाई अभी गिन के गए हो भाई, दो तीन दिन बाद फिर कोई भाई नया जानवर पैदा हो गया, या एक दो दिन बाद कोई नया जानवर मर, कोई पुराना जानवर मर गया, तो मतलब क्या आगे पीछे चलता रहेगा, तो इसका मतलब क्या इनफाइनाइट, आप उसे कभी प्रॉपर नहीं कर सकते। ठीक, और क्या भाई फाइनाइट, फाइनाइट क्या, जिसे गिन सकते हो। आपके घर में कितनी कुर्सियाँ हैं, तो भाई जितनी कुर्सियाँ होंगी गिन लोगे। ठीक है, आपके घर में भाई कितने कटोरियाँ हैं, तो भाई आप उसको गिन सकते हो, फाइनाइट सेट। आपके सर पे कितने बाल हैं, नहीं गिन सकते, इनफाइनाइट सेट। ठीक है, तो मतलब बच्चों आपके पास कितनी शर्ट्स हैं भाई, कितनी टी शर्ट्स हैं, तो ये सारी चीजें। जी बच्चों, तो जैसे कि आपको पता चल गया कि क्या है फाइनाइट और क्या है इनफाइनाइट। तो चलिए शुरू करते हैं। ठीक है, 1.2, ठीक है, 1.2 का question number second, question number second, ठीक है, फर्स्ट, हाँ भाई, the set of month of a year, जल्दी बताओ। हाँ जी भाई, पूरे साल में मंथ गिन सकते हैं, 12 होते हैं, तो इसका मतलब फाइनाइट। अब अगला second question, 1 2 3 dot dot dot, भाई इनफाइनाइट।
One two three dot dot ninety nine hundred, यानी कि वन से लेकर हंड्रेड के बीच में गिन सकते हैं, finite set. Set of, set of positive integers greater than hundred, हाँ भाई हंड्रेड से ग्रेटर जितने भी नंबर हैं तो कभी गिन सकते हैं, कभी नहीं गिन सकते बच्चों, ठीक है, तो इसका मतलब infinite. Set of prime number less than 99, 99 से छोटे प्राइम नंबर तो गिन सकते हैं, बिल्कुल गिन सकते हैं बच्चों, ठीक है, तो इसका मतलब फाइनाइट। अच्छा question number three, the set of lines which are parallel to X axis. अब एक बात बताओ भाई, मैं ये कहता हूं ये क्वाड्रेंट है, ये एक्स एक्सिस है, इसके पैरेलल लाइन खींचनी, कितनी लाइन खींच सकते हो? अरे इनफिनाइट खींच सकते हो, और आगे बढ़ा दो और खींच सकते हो, तो बहुत सारी खींच सकते हो, तो इसका मतलब क्या हो गया, इनफिनाइट सेट। हाँ भाई इंग्लिश के अल्फाबेट फाइनाइट पता है, फाइव के मल्टीपल इनफाइनाइट, जितना मर्जी आगे बढ़ाओ। हाँ भाई the set of animal living on the earth, हाँ भाई नहीं, मैंने अभी बताया इनफाइनाइट नहीं गिन सकते। हाँ भाई the set of circle passing through the origin, हाँ भाई ओरिजिन से कितने circle passing through the, the set of circles passing through the origin, हाँ भाई बताओ कितने पास कर सकते हैं? अरे भतेरे पास कर सकते हैं यार ओरिजिन से, ठीक है, तो इसका मतलब ये क्या हुआ, ये भी इनफिनाइट हुआ, ये भी क्या हुआ, इनफिनाइट हुआ, ठीक है जी। तो ये नकली नकली से क्वेश्चन थे, मैंने आपको करवा दिया भाई। अब 1.2 का आखिरी टॉपिक, 1.2 का आखिरी टॉपिक, ठीक है, बस भाई ये तो एक फॉर्मेलिटी है, हमें करवाना ही पड़ेगा भाई ये क्वेश्चन, ठीक है, बाकी मेन तो अभी शुरू होगा थोड़ी देर में। चलो देखो अब आता है इक्वल सेट। अब क्या आता है, इक्वल सेट। हाँ जी ये थोड़ा समझने लायक है। इक्वल सेट क्या होता है बच्चों, ध्यान से देखना। अब देखो इक्वल सेट की पहली बात, पहली बात क्या भाई, हम्म, पहली बात क्या, looks of elements are same. भाई क्या एलिमेंट्स की जो लुक्स होंगी वो बिल्कुल क्या होंगी, सेम होंगी। Second, number of elements are same, और जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स होंगे वो भी सेम होंगे। और थर्ड, हम क्या इग्नोर कर सकते हैं, ignore, ignore the arrangement, the arrangement of elements, arrangement of elements, ठीक है। चलो जैसे मान लो ए सेट है मेरे पास ए बी सी डी, और बी सेट है मेरे पास बी ए डी सी, ये है मेरे पास। हाँ जी, तो इक्वल सेट होने की कंडीशन, पहला looks of elements are same, तो हाँ भाई ये भी ए बी सी डी है, ये भी ए बी सी डी है, चलो ठीक है जी। अच्छा नंबर ऑफ एलिमेंट सेम, इसके अंदर भी चार एलिमेंट है और इसके अंदर भी चार एलिमेंट है, ये भी सेम हो गया। इग्नोर द अरेंजमेंट, भाई ये ए बी सी डी है, ये ए बी सी डी है, आगे पीछे अरेंजमेंट आगे पीछे है, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, इसका मतलब ए बराबर क्या है, बी। लेकिन अगर मान लो ये ऐसे होता ए बी सी डी और ये होता ए बी डी वन, ठीक है भाई। अब क्या करेंगे, हाँ जी, looks of elements are same, A B C D, A B D, भाई क्या हो गया वन, ये तो भाई लुक सेम है ही नहीं, पहली कंडीशन अनसेटिस्फाई हो गई, बात ही खत्म, ठीक है। अच्छा अगला, जैसे एक क्वेश्चन ये लिया, एक क्वेश्चन ये, एक क्वेश्चन और ले लो। मान लो ए आपको दिया हुआ है ए बी सी डी और बी दिया हुआ आपको ए ए सी ए सी डी। हाँ जी, अब क्या है भाई, ये भी ए बी सी डी वाले, ये भी ए बी सी डी वाले, चलो पहली तो सेटिस्फाई होगी कंडीशन। दूसरी, number of elements are same, भाई ए के अंदर चार एलिमेंट है, इसके अंदर तीन एलिमेंट है, तो इसका मतलब कंडीशन नॉट सेटिस्फाई, मीन मतलब क्या हुआ, ए बराबर बी नहीं है। क्या मेरे सभी बच्चों को ये समझ में आ गया इक्वल सेट क्या चीज है? बोलो, अगर समझ में आ गया तो जल्दी से नोट करो। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर देखो। चलो आपने ये नोट कर लिया होगा, आपने ये नोट कर लिया होगा, और जब नोट कर लिया है तो क्वेश्चन नंबर फोर देखो। फोर का फर्स्ट पार्ट देखो, ए में दे रखा है ए बी सी डी और बी में दे रखा है डी सी बी ए। तो भाई देखो लुक सेम है, ऊपर से क्या, दूसरी बात क्या भाई, नंबर ऑफ एलिमेंट भी सेम है, अरेंजमेंट कुछ भी हो कोई दिक्कत नहीं। फर्स्ट इसका मतलब क्या है, ए इक्वल टू बी है। सेकंड देखो, मैं सेकंड से करा रहा हूं, ये बच्चों मिटा देता हूं मैं, ठीक है। 1.2 के फोर्थ का सेकंड क्वेश्चन, फोर्थ का सेकंड क्वेश्चन, हाँ भाई क्या है, ए दिया हुआ है चार आठ बारह सोलह और बी दिया हुआ है आठ चार सोलह अठारह। जल्दी बता दो भाई। हाँ जी, चार आठ बारह सोलह, चार आठ बारह सोलह इस टाइप का है। हाँ जी, मतलब लुक सेम है। अगला, सॉरी लुक सेम है ही नहीं भाई, चार आठ बारह सोलह, चार आठ बारह तो है नहीं, सोलह, तो भाई इसकी जगह तो अठारह आ गया, तो इसका मतलब ए इक्वल टू बी नहीं है, मतलब लुक सेम नहीं है। कंडी हाँ भाई, इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड, हाँ भाई ए दिया हुआ है टू फोर सिक्स एट टेन और बी दिया हुआ है x is a positive integer less than ten and equal to ten, positive even integer, तो टू फोर सिक्स एट टेन। हाँ भाई, क्योंकि इसने बोला है कि दस से छोटा और दस के बराबर होना चाहिए, साथ ही में साथ में पॉजिटिव इवन इंटीजर होना चाहिए, इंटीजर होना चाहिए, ठीक है। तो भाई देख लो पॉजिटिव इवन इंटीजर है, हाँ जी है, दस से छोटा और दस के बराबर है, हाँ जी है, ए में भी वही है, तो इसका मतलब ए बराबर बी है, ए बराबर बी है। फोर्थ, फोर्थ पॉइंट, दस का मल्टीपल चाहिए ए को, दस बीस तीस एंड सो ऑन, और बी कितना दे रखा है आपको, बी दे रखा है आपको दस पंद्रह बीस पच्चीस तीस एंड सो ऑन। तो भाई ये क्या पॉसिबल है? कहीं से भी पॉसिबल नहीं है, लुक्स ही सेम नहीं है, ए बराबर बी नहीं है।
क्वेश्चन नंबर फाइव ये अब आप खुद कर सकते हो, ठीक है। तो यानी क्वेश्चन नंबर फाइव में भी आपको इक्वल सेट करना है तो क्वेश्चन नंबर फाइव आप खुद करोगे। क्वेश्चन नंबर फाइव वन पॉइंट टू ये आप खुद करोगे, ठीक है। कोई भी समस्या बताओ जल्दी। अच्छा, अब यहां से अब तक जो करवाया था बच्चों ये एक नॉर्मल चीज थी, लेकिन अब जो मैं आपको करवाने जा रहा हूं, अब जो मैं आपको करवाने जा रहा हूं वो एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भाई कई बार आया हुआ है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए तो कई बार आया हुआ है, ठीक है। तो मैं आपको सबसेट कराने जा रहा हूं, सबसेट करा दूं, फिर इंटरवल कराऊंगा, फिर power set कराऊंगा, ठीक है। चलिए चलिए शुरू करते हैं। हाँ जी बच्चों, तो शुरू करें। सबसेट, सबसेट, power set और साथ ही साथ इंटरवल्स, ये पढ़ाऊंगा आज मैं, ठीक है। तो ये तीनों टॉपिक देखो और इस तीनों टॉपिक को कराने के बाद मैं आप लोगों को कुछ क्वेश्चन दूंगा और आज ही मैं कोशिश करूंगा कि 1.3 खत्म करा दूं, ठीक है। और फिर नेक्स्ट क्लास में 1.4 और 1.5 एक साथ ही कर देंगे, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। ये चैप्टर देखो, इस चैप्टर में सबसे अच्छी बात पता है क्या है कि आप जब इस चैप्टर को करोगे ना तो इस चैप्टर के अंदर आपको सारी चीजें बिल्कुल टू द पॉइंट और सीक्वेंस में मिलेगी, ठीक है। और इसमें बस करना क्या, कोई भी चीज मिस नहीं करनी। जैसे 1.1 के बाद तुरंत 1.2, फिर तुरंत 1.3, फिर तुरंत 1.4, इस तरीके से ये सारे एक दूसरे से लिंक हैं। जैसे जैसे करते चले जाओगे आगे का जो पाथ है वो खुलता चला जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज नया टॉपिक सबसेट। सबसेट, इसका सिंबल होता है ये ऐसे, और अगर कोई चीज सबसेट नहीं है तो उसका सिंबल है ऐसे करके काट दो, ठीक है। तो ये अच्छा बच्चों, अब ये मैं आपको बता दूं सबसेट, भाई सबसेट का मतलब क्या होता है? सब मतलब छोटा और सेट मतलब एक छोटा सेट जो उसको उसके बड़े सेट में से निकाला गया है, जो उसको उसके बड़े सेट में से निकाला गया है। जैसे कहने का मतलब ये कि भाई आपकी मान लो फैमिली है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आप लोगों की सिंह फैमिली है, फॉर एग्जाम्पल आप लोगों की सिंह फैमिली है, ठीक है। तो सिंह फैमिली से अगर आप लोगों को, जैसे आपको, अगर मैं बच्चों आपको, जैसे आप में से कोई अगर सिंह फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक है, तो मैं कहता हूं भाई बिलोंग करते हो, ये हो गई तुम्हारी, भाई ये आप पर्टिकुलर एक एलिमेंट हो गए, आप क्या हो गए, पर्टिकुलर एक एलिमेंट हो गए, आप पर्टिकुलर क्या हो गए, एक एलिमेंट हो गए। तो आपने कहा कि भाई मैं बिलोंग करता हूं, मैं क्या करता हूं, सिंह फैमिली से बिलोंग करता हूं। लेकिन अगर मैं कहता हूं, अगर मैं कहता हूं कि सिंह फैमिली में मान लीजिए तीन भाई हैं, तीन भाई हैं, ठीक है, और इनकी अपनी एक फैमिली है, मतलब इनकी अपनी एक फैमिली है, मतलब इनकी कोई वाइफ, इनके मान लो फॉर एग्जांपल दो बच्चे, ठीक है, ठीक, इनके भाई अपनी वाइफ है, इनके दो बच्चे फॉर एग्जांपल, ठीक है, इनकी भी वाइफ है, ठीक है, और इनके भी दो बच्चे हैं बच्चों, ठीक है। मेरी बात समझ में आ रही है? अब देखना क्या हुआ, देखो सिंह फैमिली से ये सारे के सारे क्या कर रहे हैं, बिलोंग। क्यों? अगर ये अपने आप को एलिमेंट की तरह देखें, अगर ये आप लोग ये अपने आप को किसकी तरह देखें, एलिमेंट की तरह देखेंगे तो बिलोंग करते हैं। लेकिन भाई ये तीन भाई की ये एक पहली फैमिली है, मतलब पहली फैमिली है ये, ये दूसरे भाई की सेकंड फैमिली है, ये तीसरे भाई की अपनी थर्ड फैमिली है। यानी कि क्या हुआ कि अब ये क्या हुआ, इस पूरी सिंह फैमिली का ये पहला एक क्या है, सबसेट है। एक पहला क्या है, सबसेट है। मतलब एक बहुत बड़े सेट में से जब एक छोटा सेट निकाला जाए तो भाई एक पूरा सेट बन गया ना भाई, क्या बन गया, husband wife children, husband wife children, husband wife children. तो ये क्या बन गया, एक बहुत बड़े सेट का, एक बहुत बड़े सेट का छोटा सा क्या बन गया, सबसेट। तो जब बड़े सेट में से जब छोटा सेट निकाला जाता है तो उसी को क्या कहा जाता है बच्चों, सबसेट कहा जाता है। क्या कहा जाता है, सबसेट कहा जाता है, है ना, सिंपल। तो देखिए जरा, अब जरा देखना, अब आपको बड़े प्यार से समझ में आ जाएगा। मान लीजिए आपके पास एक ए सेट है 1 2 3 4 5 6, ठीक है। अच्छा, अगर मैं यहां पे लिख देता हूं 2 और 3, और भाई सेट के सेट की पहचान क्या है, सेट की पहचान है करली ब्रैकेट, ठीक है, सेट की पहचान क्या है, करली ब्रैकेट। तो अगर मैं पूछूं क्या 2 और 3 का सेट, अगर मैं पूछूं क्या 2 और 3 का सेट ए का सबसेट है, तो आप बोलोगे हाँ जी बिल्कुल है। क्यों? क्योंकि 2 और 3 ए के अंदर है, और सबसे बड़ी बात सबसेट कौन होते हैं, छोटे सेट, और सेट की पहचान क्या होती है, करली ब्रैकेट। तो देखो 2 और 3 ए के अंदर भी है और साथ में करली ब्रैकेट भी लगा होता है, मतलब क्या है, इस ए, ये जो ए एक इतना बड़ा सेट है, 2 और 3 उनमें से एक क्या है, छोटा सेट है, और इस छोटे सेट को क्या कहा जाता है, सबसेट। अगर मैं लिखता हूं कि 2, 4 और 6 क्या ए का सबसेट है, तो आप बोलोगे हाँ जी बिल्कुल है, 2, 4 और 6, ठीक है। अगर मैं बोलता हूं 1, 3 और 5 क्या ए का सबसेट है, तो आप बोलोगे हाँ जी बिल्कुल है, 1, 3 और 5 इसमें और छोटा सेट है। अच्छा, अगर मैं बोलता हूं कि भाई 2, 3 और 5 क्या ए का सबसेट है, तो आप बोलोगे हाँ जी बिल्कुल सबसेट है। लेकिन अगर आप बोल दो कि भाई 4, 6 और 7 ए का सबसेट है, तो अब आप बोलोगे नहीं है। अब आप बोलोगे नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि देखो 4 और 6 तो इसके अंदर है, ठीक है, लेकिन 7 नहीं है। आप कहोगे भैया लेकिन सबसेट तो है ना। भाई सबसेट है, अच्छी बात है, लेकिन आप कभी भी सबसेट को उसके एलिमेंट के बाहर लेके नहीं जा सकते। ये नहीं कि जो इसमें है भी नहीं उसे भी बिलोंग कर दो, ऐसा नहीं, सॉरी बिलोंग कह रहा हूं, सबसेट कर दो। मतलब सबसेट की पहचान क्या है कि वो एलिमेंट इसके अंदर होना भी चाहिए और साथ में वो दिखना कैसा चाहिए, सेट की तरह। दिखना किसकी तरह चाहिए, सेट की तरह। तो देखो सेट की तरह दिख तो रहा है, लेकिन इसके अंदर का जो एलिमेंट है वो इसके अंदर शो नहीं कर रहा है, इसलिए वो क्या नहीं है, सबसेट नहीं है। अच्छा एक बात और बता दूं, हर सेट अपना अपना एक खुद का भी सबसेट होता है। मतलब अगर मैं कहूं वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, तो ये कह सकते हो ए का सबसेट है। मतलब एक सेट अपना खुद का भी सबसेट होता है, एक सेट अपना खुद का भी क्या होता है, एक सबसेट होता है। क्या किसी भी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है इसमें? क्या किसी भी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है इसमें? नहीं होगी, ठीक है। यहां तक आपको क्लियर हो गया होगा कि बच्चों बस हमें क्या चेक करना है कि एलिमेंट उस सेट में होना चाहिए, और दूसरी बात एलिमेंट के बाहर करली ब्रैकेट लगा होना चाहिए ताकि वो क्या हो, ताकि वो एक सेट बन जाए, ताकि वो क्या बन जाए, एक सेट बन जाए। तो इसी को कहा जाता है सबसेट। जल्दी से नोट कीजिए, जल्दी से नोट कीजिए। और जैसा कि मैंने बता दिया, हमेशा सबसेट कौन होंगे, हमेशा सबसेट कौन होंगे बच्चों, भाई सेट ही होंगे। अगर कोई छोटा सेट बना हुआ है वही सबसेट बन सकता है। अगर मैं यहां पे लिख दूं ऐसे कि भाई क्या दो एक सबसेट है, तो आप बोलोगे नहीं, दो एक सबसेट नहीं है। दो कौन है, दो बिलोंग्स टू है। दो कौन है, बिलोंग्स टू। क्यों? क्योंकि ये एक एलिमेंट है, सेट नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर मैं लिख देता हूं कि क्या दो एक सबसेट है, तो आप बोलोगे हाँ सबसेट है। क्या नहीं है, तो भाई ये बिलोंग्स नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि सेट कभी बिलोंग नहीं करते, सेट कभी क्या नहीं करते, बिलोंग नहीं करते, और बच्चों एलिमेंट कभी सबसेट नहीं होते। ये बात अपने दिमाग में भाई बांध लो, ठीक है। कोई दिक्कत किसी को? चलिए चलिए अब आगे हम पढ़ते हैं, आगे पढ़ते हैं। अच्छा एक बात और बताना भूल गया, सॉरी सॉरी सॉरी, एक बात और बताना भूल गया, ये भी बता दूं मैं। अच्छा एक ऐसा सेट बताओ मुझे, मैंने अभी अभी पढ़ाया आपको, एक ऐसा सेट बताओ मुझे जो दुनिया के हर सेट का सबसेट होता है। एक ऐसा सेट बताओ, ठीक है, एक ऐसा सेट बताओ जो दुनिया के हर सेट का सबसेट होता है, चाहे ये हो, ये हो, ये हो, कोई भी हो, इनमें से सबका अपना क्या होता है भाई, एक वो हर किसी का हिस्सा होता है। एक ऐसा एक ऐसा सेट बताओ जो हर सेट का क्या होता है, एक हिस्सा होता है। बताओ कौन सा होगा वो? नहीं पता तो देखो बता देता हूं मैं, एम्प्टी सेट।
एम्प्टी सेट एक ऐसा सेट है जो हर सेट का हिस्सा है। क्यों? क्योंकि मैंने क्या बताया था, आप कोई भी सेट अगर बनाते हो तो अपने दिमाग में शुरुआत नल सेट से करते हो। शुरुआत किससे करते हो? नल सेट से करते हो, एम्प्टी सेट से करते हो। तो इसलिए याद रखना, एम्प्टी सेट हमेशा, एम्प्टी सेट हमेशा सभी का सबसेट होता है। तो याद रखना, एम्प्टी सेट इज ऑलवेज, हाँ, empty set is the subset of all sets, of all sets. मतलब क्या, एम्प्टी सेट एक ऐसा सेट है जो सभी सेट्स का सबसेट है। जो क्या है, सभी सेट्स का क्या है, सबसेट है। ध्यान रखना। तो इसका मतलब अगर मैं यहां पे लिखता हूं कि क्या फाई ए, हाँ भाई, क्या फाई ए का सबसेट है, तो आप बोलोगे हाँ जी बिल्कुल है। क्यों? क्योंकि बच्चों फाई के बाहर करली ब्रैकेट नहीं लगाते। रीजन, क्योंकि फाई अपने आप में ही क्या है, एक फाई अपने आप में ही क्या है, एक सेट है। और मैंने आपको बता रखा है phi is a self set, इसीलिए इसके बाहर करली ब्रैकेट नहीं लगाते। लेकिन अगर मान लो मैं करली ब्रैकेट लगा दूंगा तो क्या ये गलत होगा? तो हाँ जी, फिलहाल के लिए तो गलत होगा। ठीक है, क्यों? क्योंकि बच्चों मैंने क्या बताया, phi is a self set, इस वजह से इस पे हमेशा क्या नहीं लगता, इस पे करली ब्रैकेट नहीं लगता। ठीक है, फटाफट नोट कर लीजिए इसे, फटाफट नोट कर लीजिए, फिर मैं क्वेश्चन बताता हूं, क्वेश्चन बताता हूं। क्वेश्चन एग्जांपल नंबर नाइन तो खुद करना, बाकी मैं बता देता हूं। वन पॉइंट थ्री, 1.3 भी क्या है यार, इसमें भी कुछ नहीं, 1.3 भी खुद कर लेना, 2 करा देता हूं मैं, ठीक है। वैसे तो 2 भी कर लोगे, लेकिन इसमें हाँ 3 मैं कराऊंगा। क्वेश्चन नंबर 3 तो 100% मैं ही कराऊंगा, आपको नहीं करना। बाकी मैं हाँ क्वेश्चन नंबर सेकंड करा देता हूँ, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड करा देता हूँ। बाकी अगर फर्स्ट में फिर भी कोई डाउट रह जाए ना तो मुझे बता देना, मैं करवा दूंगा फर्स्ट भी, ज्यादा बड़ा है नहीं यार, ये तो ओरल वाली चीजें हैं सारी। चलो नोट कर लिया होगा ना ये तुम सभी ने, वीडियो पॉज करके नोट कर लिया होगा। हम्म, देखो, हाँ जी क्या कर रहे थे, हाँ क्वेश्चन नंबर सेकंड 1.3, ठीक है, सेकंड का फर्स्ट कह रहा ट्रू है या फॉल्स है बताओ। कह रहा ए और बी क्या सबसेट है नहीं है बी सी ए के, तो हाँ बताओ भाई ये ट्रू है या फॉल्स? अरे भाई ये है फॉल्स। क्यों है फॉल्स बच्चों? क्योंकि देखो अरे ए और बी, इसमें ए और बी है कि नहीं है? बिल्कुल है। तो भाई ये इस बड़े वाले सेट से तो छोटा ही हुआ ना, और ए और बी इसमें भी है, ए और बी इसमें भी है, तो इसका मतलब ये इसका सबसेट है, ये इसका सबसेट है। तो कंडीशन क्या हुई? फॉल्स। चलिए नेक्स्ट, अब कह रहा है कि ए ई यहां पे लिखा हुआ है और कह रहा है ये सबसेट है X is a vowel, X is a vowel. हाँ जी, तो बताओ सबसेट है कि नहीं? अरे बिल्कुल है, ये सबसेट ट्रू है। क्यों है ट्रू? क्योंकि देखो ना, ए और ई वॉवल है, मानते हैं, हाँ भाई, और वॉवल होते कितने? ए ई आई ओ यू, ये पाँच होते हैं। क्या इन पाँच में से ए ई दिखाई दे रहा है? बिल्कुल दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब बिल्कुल ट्रू कंडीशन है। हाँ जी, थर्ड पॉइंट, थर्ड में कह रहा है one two three, one two three क्या सबसेट है वन थ्री फाइव का? तो भाई देखो वन और थ्री तो है, लेकिन टू इन दोनों में नहीं है, तो इसका मतलब ये कंडीशन क्या है? फॉल्स, और ये क्या थी? ट्रू। फोर्थ, फोर्थ कह रहा है कि A is a subset of A B C, तो बिल्कुल सही कंडीशन है, ट्रू कंडीशन है, ठीक है। लेकिन अब कह रहा है फाइव में कह रहा है कि set A is belongs to A B C, तो मैंने क्या बताया था कि सेट कभी भी बिलोंग्स नहीं करते, तो कंडीशन फॉल्स, तो कंडीशन फॉल्स। और छठे पार्ट में क्या कह रहा है कि x is a natural number, even natural number less than six. हाँ भाई, तो टू और फोर, हाँ भाई टू और फोर एक इवन नंबर भी है और क्या है, लेस देन सिक्स भी है। कह रहा है कि सबसेट है ये किसका, x is a natural number which divide thirty six. तो ऐसे नंबर, ऐसे नेचुरल नंबर जो थर्टी सिक्स को डिवाइड कर सकते हैं, तो कौन कौन, टू भी कर सकता है, थ्री भी कर सकता है, फोर भी कर सकता है, सिक्स भी कर सकता है, ठीक है, फिर डिवाइड सिक्स, सिक्स भी कर सकता है और नाइन भी कर सकता है, ट्वेल्व भी कर सकता है, ठीक है, और कौन कर सकता है, खुद थर्टी सिक्स भी कर सकता है, ठीक है। तो ये सारे के सारे नेचुरल नंबर हैं, ठीक, और ये भी नेचुरल नंबर है, और टू और फोर इसमें भी है, टू और फोर इसमें भी है, तो इसका मतलब कंडीशन क्या रही, ट्रू। कंडीशन क्या रही, ट्रू। तो बच्चों बस आपको इस तरीके से सेट और सबसेट जानना है, ठीक है, और पता करना है कि भाई उनमें से कौन सबसेट है, कौन बिलोंग्स टू है, ये सारी कंडीशन पता करके कर देना है। तो सेकंड क्वेश्चन मैंने आपको करा दिया बच्चों, ठीक है। फर्स्ट आप लोगों को करना है खुद। अब इसके बाद रहता है, अब इसके बाद रहता है क्वेश्चन नंबर थ्री। ये मैं आपको अभी नहीं, नेक्स्ट क्लास वाले में करवाऊँगा। अभी फिलहाल मेरे को एक टॉपिक कराना है, पहले वो टॉपिक कराने दो, ठीक है। इसके बाद मैं टॉपिक करवा रहा हूं आपको पावर ऑफ sets, ठीक है। इसको नोट कर लो पहले, इसको नोट कर लो, पावर ऑफ सेट, ठीक है, पावर ऑफ सेट, ध्यान से देखो। चलिए क्या पढ़ रहे हैं हम, पावर ऑफ सेट। ये आज का लास्ट टॉपिक है, ठीक है। इसके बाद इंटरवल हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। इसकी आज जरूरत थी इसलिए करा रहा हूं। हाँ, तो पावर ऑफ sets, हाँ जी, पावर ऑफ sets में हमें क्या पढ़ना होता है बच्चों? ये पावर ऑफ sets पता है किसके हिसाब से बना है? ये बना है टू की पावर नंबर ऑफ एलिमेंट, ये इसके हिसाब से बना है, भाई पावर क्या बन, पावर किसके हिसाब से बना है? पावर ऑफ सेट्स जो बना है वो नंबर ऑफ एलिमेंट्स के हिसाब से बना है। भाई पावर ऑफ सेट्स का दूसरा मतलब क्या है? पावर ऑफ सेट्स का मतलब है, है ना, का मतलब है total number of subsets, total number of subsets present in a set, present in a set. मेरी बात को समझो, मैं कहना क्या चाहता हूं भाई। पावर ऑफ सेट आपको पता है किस चीज को रिप्रेजेंट करता है? पावर ऑफ सेट्स आपको रिप्रेजेंट करता है total number of subsets present in a set. और बच्चों इसका फॉर्मूला क्या है? दो की पावर नंबर ऑफ एलिमेंट, दो की पावर नंबर ऑफ एलिमेंट। जैसे मान लो मैंने एक सेट लिया ए और बी, मैंने क्या सेट लिया? ए और बी, और मैंने आपसे कहा कि बताइए कि इसमें कितने पावर ऑफ सेट्स हैं, कितने टोटल, यानी पावर ऑफ सेट्स का मतलब total number of subsets present in a set, इस सेट में कितने सबसेट हैं, ठीक है, इसी को क्या कहा जाता है? Power of sets. हाँ भाई, तो पहली बात पावर ऑफ सेट्स की अगर मैं बात करूं, पावर ऑफ सेट्स की बात करूं तो पावर ऑफ सेट्स का फॉर्मूला क्या है? दो की पावर नंबर ऑफ एलिमेंट। तो नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं इसके अंदर? दो, तो यानी दो का स्क्वायर कितना बन गया? चार। अच्छा, तो इसका मतलब यह हुआ कि इस सेट में चार सबसेट हैं, इस सेट में चार सबसेट हैं। कौन कौन से हैं? तो लो जी, इस सेट में चार सबसेट्स हैं। पहला, भाई पहला तो पता ही आपको छुपा हुआ रहता है, कौन? नल सेट, एम्प्टी सेट, वो हमेशा छुपा हुआ रहता है। तो पहला सेट तो हो गया आपका फाई, पहला सेट तो क्या हो गया आपका? फाई। सेट नंबर दो, ए अकेला भी तो हो सकता है। सेट नंबर तीन, बी अकेला भी तो हो सकता है। और सेट नंबर चार, दोनों एक साथ भी हो सकते हैं। तो देखो क्या बन गया भाई, चार सबसेट बन गए कि नहीं बन गए? ठीक है, फाई तो आपको पता ही है, मैंने बता रखा है कि phi is the, phi is the subset of all set. ठीक है, अच्छा अब अगर मान लो यही क्वेश्चन कुछ ऐसे दिया गया होता, ए बी सी, अब इसके बताओ कितने सबसेट्स हैं, तो पहले आप पावर ऑफ सेट्स निकालोगे, पावर सेट्स, हाँ भाई पावर ऑफ सेट का फॉर्मूला दो की पावर नंबर ऑफ एलिमेंट, तो नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं? तीन, और दो की पावर तीन कितने होता है? एट। ठीक है, दो की पावर तीन कितना होता है? एट। हाँ जी, तो निकालो सबसेट्स, निकालो सबसेट्स। पहला सबसेट तो आपको पता ही है भाई फाई, दूसरा सबसेट ए, बी, सी, लेकिन भाई ए और बी भी तो हो सकते हैं, और अगला ए और सी भी तो हो सकते हैं, और अगला बी और सी भी तो हो सकते हैं। तो कितने हो गए? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात। और मैंने आपको बताया ही है कि हर सेट अपना खुद का सबसेट होता है, तो ए बी सी, देखो बना कि नहीं बना, बना कि नहीं बना पूरा का पूरा भाई? हाँ भाई, ये क्या बन गया, हमारे नंबर ऑफ सबसेट्स बन गए। इसी तरीके से मैं आपको क्वेश्चन देता हूं, ठीक है, डी सेट दिया मैंने आपको ए बी सी डी, ठीक है, इसके नंबर ऑफ इसके इसके नंबर ऑफ सबसेट्स निकाल के दिखाना मुझे, ठीक है। और बुक में से क्या करना है आपको, एनसीईआरटी बुक में से क्या करना है, क्वेश्चन नंबर चार करके लेकर आना है। क्या करके लेकर आना है, क्वेश्चन नंबर चार, ठीक है। तो आज की सभा मैं यहीं खत्म कर रहा हूं। 1.3 में आप देख लो क्या क्या कर सकते हो आप। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कर सकते हो, सेकंड मैंने करा दिया है, थर्ड मैं ही कराऊंगा, फोर्थ अभी मैंने, हाँ फोर्थ मैंने आपको करने के लिए दे दिया, ठीक है। फिफ्थ अभी आपको नहीं करना है, वो मैं खुद बता दूंगा। सिक्स सेवन एट नाइन्थ कुछ नहीं करना, चलो ठीक है। तो आज की क्लास में यहीं खत्म कर रहा हूं बच्चों, ठीक है। और मैंने ये आपको पावर ऑफ सेट और सबसेट मैंने ये पूरा का पूरा आपको क्लियर कर दिया है। बस आपको क्या करना है, अब ये क्वेश्चन समझ गए होंगे और इसको आपको डिटेल में अच्छे से एक्सप्लेन करना, वो सॉरी अच्छे से एक्सप्लेन तो मैंने कर दिया, अच्छे से इसको कॉपी में नोट करके इससे रिलेटेड क्वेश्चन करो, ठीक है। और धीरे धीरे अब बच्चों आप लोग एम एल अग्रवाल एक बुक आती है वो परचेज करो ताकि मैं उसे करवा सकूं। अच्छा एक बात और, मैं इस संडे को इस संडे को एक आपकी डाउट क्लास रख रहा हूं ट्रिगो की। अगर किसी को ट्रिगो का डाउट है तो वो सैटरडे नाइट तक सैटरडे नाइट तक मुझे मेरे नंबर पर भाई क्या कर दें, सेंड कर दें। आप सभी को मेरा WhatsApp नंबर पता ही है, ठीक है। तो सैटरडे नाइट तक, ठीक है, रात तक सभी बच्चे मुझे अपने डाउट सेंड कर दें, तो अगली सुबह फिर मैं संडे को उस ट्रिगो के सारे डाउट्स कवर कर दूंगा, ठीक है। कोई प्रॉब्लम किसी को? ठीक है, तो फटाफट इनको नोट कर लीजिए और भाई पढ़ाई में ध्यान दीजिए। चलिए आज खत्म करते हैं।